Hello students, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के अंतर्गत आने वाले पहलवान गुरुदीन महिला महाविद्यालय की इतिहास विभाग अध्यक्ष मैं साधना नागल एक बार फिर इतिहास का एक नया वीडियो लेकर उपस्थित हुई हूँ। यह वीडियो आपके सिलेबस से संबंधित है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अपनी स्टडी को नियमित रखने के लिए पहलवान गुरुदीन के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस वीडियो में आपको बलबन का राजत्व सिद्धांत के बारे में बताऊंगी। बलबन का राजत्व सिद्धांत। जिस समय बलबन सिंहासन पर बैठा, सुल्तान पद की प्रतिष्ठा पूर्ण रूप से नष्ट हो चुकी थी। इस पराभव में बलबन का भी योगदान था, लेकिन सुल्तान बनने पर उसे स्पष्ट ज्ञात हो गया कि सल्तनत को शक्तिशाली बनाने के लिए सुल्तान पद की शक्ति तथा प्रतिष्ठा को स्थापित करना तथा दृढ़ केंद्रीय शासन स्थापित करना आवश्यक था। सुल्तान की शक्ति की पुनर्स्थापना से ही आंतरिक और बाह्य संकटों से बचा जा सकता है। दीर्घकालीन राजनीतिक अनुभव ने उसे सिखा दिया था कि तुर्की अमीरों की शक्ति का नाश किए बिना सुल्तान ना तो राजभक्ति का ही उपभोग कर सकता है और ना अपनी प्रजा का सम्मान पात्र ही बन सकता था। अतः बलबन ने ताज की शक्ति और प्रतिष्ठा को पुनः स्थापित करने का निर्णय किया, जिससे राज्य के अधिकारियों तथा सामान्य प्रजा में उसकी शक्ति का आतंक स्थापित हो सके। यह कठिन कार्य था क्योंकि अमीर वर्ग स्वतंत्रता के उपभोग का अभ्यस्त हो गया था। दैवीय सिद्धांत। बलबन दिल्ली सल्तनत का एकमात्र सुल्तान था जिसने स्पष्ट और दृढ़ शब्दों में राजत्व संबंधी विचारों को प्रकट किया था। उस राजा ने दैवीय सिद्धांत की स्थापना की और इसके द्वारा उसने अमीरों को यह स्पष्ट कर दिया कि उसने सिंहासन को हत्या या षड्यंत्र के द्वारा प्राप्त नहीं किया था, बल्कि दैवीय कृपा से प्राप्त किया था। इस सिद्धांत की व्याख्या करते हुए उसने अपने पुत्र बुगरा खां से कहा था कि राजा का हृदय ईश्वरीय कृपा का विशेष भंडार होता है और इस दृष्टि से कोई भी व्यक्ति उसकी समानता नहीं कर सकता है। बलबन की धारणा थी कि सुल्तान का हृदय ईश्वर की कीर्ति को प्रतिबिंबित करता है और सुल्तान ईश्वर का प्रतिनिधि स्वरूप या नियामत ए खुदाई है।
निरंकुश सत्ता का सिद्धांत। बलबन ने सुल्तान की निरंकुश सत्ता पर ज़ोर दिया। उसने कहा कि सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि है और प्रतिष्ठा में पैगंबर के बाद उसका स्थान है, इसलिए उसके कार्यों पर अमीर या प्रजा कोई आपत्ति नहीं कर सकते थे। उसने अपने पुत्र बुगरा खां से कहा था कि सुल्तान पद निरंकुशता का मूर्त रूप है। जनता में उसकी निरंकुश सत्ता से भय, आदर और आज्ञाकारिता की भावना उत्पन्न होती है। प्रजावत्सलता। बलबन ने सुल्तान के कर्तव्यों पर भी ज़ोर दिया, जिससे ज्ञात होता है कि वह प्रजा के कल्याण के प्रति जागरूक था। उसका कहना था कि सुल्तान पद के कर्तव्यों का गंभीरता से पालन करना चाहिए। उसका जीवन ऐसा हो जिसकी सब प्रशंसा करें। उसके शब्द, कार्य, आदेश उसकी प्रजा को भी शरीयत के अनुसार चलने की प्रेरणा दें। उच्च कुलीन धारणा। बलबन के राजत्व सिद्धांत में दैवीय स्वरूप तथा निरंकुशता के साथ उच्च कुलीन वंश की धारणा बद्धमूल थी। अन्य तुर्क अमीरों से स्वयं को पृथक तथा उच्च दिखाने के लिए उसने अपने को पौराणिक तूरानी वीर अफरासियाब का वंशज घोषित किया। इस कुलीन धारणा से वह अपने वंश को अत्यंत प्रतिष्ठित और श्रेष्ठ स्थापित करना चाहता था। शक्ति का प्रदर्शन। इन अवधारणाओं के अतिरिक्त बलबन सुल्तान पद की शक्ति और वैभव को प्रकट करना भी आवश्यक समझता था, जिससे उसके दैवीय स्वरूप और निरंकुश शक्ति का बाह्य रूप से प्रदर्शन किया जा सके। इस प्रकार का प्रदर्शन राज शक्ति के प्रति आदर और भय उत्पन्न करता था। इसके लिए उसके व्यवहार में अत्यंत गंभीरता आ गई। उसने लंबे और भयानक लोगों को अपना अंगरक्षक नियुक्त किया। दरबार में सुल्तान का अभिवादन करने के लिए सिजदा और पैबोज का नियम लागू किया। उसने दरबार में मदपान का निषेध कर दिया। दरबार में हंसने या मुस्कुराने पर प्रतिबंध लगा दिया। बलबन स्वयं सार्वजनिक स्थानों में इन नियमों का कठोरता से पालन करता था। दरबार में वैभव प्रदर्शन के लिए ईरानी नौरोज उत्सव तथा सलजूकी और ख्वारिज्मी पद्धतियों को अपनाया। जब वह महल के बाहर जाता तो उसके भयंकर अंगरक्षक नंगी तलवारें लेकर बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह चिल्लाते चलते थे।
इसमें संदेह नहीं कि बलबन के इन उपायों से सुल्तान पद की प्रतिष्ठा स्थापित हुई और उसका व्यक्तित्व प्रभावोत्पादक तथा शक्तिशाली बना।